तो दोस्तों, अब China के सबमरीनों को काउंटर करने के लिए समुद्र के नीचे क्वाड बना रहा है दुनिया का सबसे बड़ा दीवार। दोस्तों, ये दीवार ऐसा होगा, China के किसी भी submarine या जहाज़ के हरकतों के बारे में China से ज़्यादा जानकारी क्वाड के देशों को प्रोवाइड करेगा और इसे अब India के submarine सर्वेलेंस नेटवर्क का नाम दिया जा रहा है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि China के बढ़ते हुए हरकतों को देखते हुए दुनिया के चार प्रमुख देश मतलब भारत, Australia, Japan और अमेरिका ने क्वाड का गठन किया। पर दोस्तों, क्वाड के देशों के समुद्र के नीचे का नज़र अब ये नया सिस्टम होगा। दोस्तों, इसे सबसे पहले अमेरिका और Japan के द्वारा बनाने का डिसाइड किया गया था, जिसका नाम रखा गया था फिशिंग हुक या फिर साउंड सर्वेलेंस सेंसर चेन। और दोस्तों, इसे अब अमेरिका, Japan के साथ साथ India का भी एक बड़ा हथियार इसीलिए माना जा रहा है क्योंकि इस सिस्टम के पहुँच अब Andaman-Nicobar Islands तक होगा। दोस्तों, फिशिंग हुक एक ऐसा सर्वेलेंस इक्विपमेंट है जो समुद्र के नीचे एक तरीके से मछली पकड़ने वाले जाल के जैसा रहेगा और समुद्र के नीचे के एक एक इंच का हरकत ये डिटेक्ट कर सकेगा और सैटेलाइट कम्युनिकेशन द्वारा इन देशों के मिलिट्री इंटेलिजेंसों के पास इन इन्फॉर्मेशनों को प्रोवाइड कर सकेगा। दोस्तों, फिशिंग हुक नेटवर्क के तहत ये जो surveillance system है, ये Japan से लेके Taiwan, Taiwan से लेके Philippines और Philippines से आगे बढ़ते हुए मलेशिया, Indonesia होते हुए Indian Ocean के अंदर एंटर होने वाले रास्ते मतलब इंडोनेशियन स्ट्रेट, सुंडी स्ट्रेट और मलाक्का स्ट्रेट तक रहेगा। जबकि इसे आगे बढ़ाते हुए अब भारत जब इसका पार्टनर बना तो ये चेन Andaman-Nicobar Islands के साथ साथ पैरेलल भी रहेगा। मतलब यहाँ के नज़दीक से भी China के कोई जहाज़ अब बिना किसी जानकारी के आगे नहीं बढ़ सकेगा। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि China के पास 70 से अधिक submarine है और इसका इस्तेमाल China दूसरे देशों के ऊपर निगरानी रखने के लिए और अपने मिलिट्री डिप्लॉयमेंट के लिए कर रहा है। China अपने सबमरीनों को आए दिन दूसरे देशों के समुद्री टेरिटोरी के अंदर भेजता रहता है, चाहे वो भारत से लगे हुए समुद्र के हिस्से में हो या Japan से लगे हुए समुद्र के हिस्से। और China के इन्हीं इलीगल हरकतों से काफ़ी सारे देश नाराज़ है, क्योंकि China अपने सबमरीनों का इस्तेमाल दूसरे देशों के इंटेलिजेंस गैदरिंग और उनके ऊपर हमला करने के मंसूबे के तहत कर रहा है और इसे रोकने के लिए ही ये नया surveillance system का निर्माण किया गया है। दोस्तों, ये surveillance system क्वाड के देशों को China के खिलाफ इंडो पैसिफिक रीजन में और मज़बूत करेगा, जबकि हाल ही में Japan की तरफ़ से intelligence शेयरिंग को लेके जो कुछ नया एग्रीमेंट किया गया है, इससे इन सिस्टमों के ऑपरेशनल एबिलिटी और मज़बूत हो जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि Japan द्वारा China के हरकतों को देखते हुए हाल ही में यूनाइटेड किंगडम, भारत और Australia के साथ intelligence शेयरिंग का भी समझौता किया गया है। इस समझौते के तहत Japan के द्वारा निर्मित किए जाने वाले ये सिस्टम के जानकारी अब भारत जैसे देशों को भी प्रोवाइड किया जाना आसान होगा। दोस्तों, इस नया सिस्टम को अमेरिका के सी वेब प्रोग्राम के जैसे ही देखा जा रहा है, जिनमें कई सारे टेलीसोनर रिपीटर नोड्स को समुद्र के अलग अलग हिस्से में डिप्लॉय किया जाता है, जो समुद्र के हर एक हलचल और हर एक मैग्नेटिक सिग्नेचरों को कैच कर सकता है। दोस्तों, इस तरीके के जो टेलीसोनर होता है, ये सबमराइज्ड फ्लोटिंग या सेमी सबमराइज्ड होता है। दोस्तों, ये एक तरीके से नेविगेशन के सुविधा के लिए बिछाए हुए सोना बोया के जैसा ही होता है, पर ये एक्टिवली सबमरीनों के ऊपर नज़र भी रख सकेगा। दोस्तों, इस तरीके के submarine सर्वेलेंस के साथ भारत के जुड़ने के बाद भारत का कैपेबिलिटी जहाँ पे बढ़ेगा तो वहीं पे China का कैपेबिलिटी एक तरीके से सीमित हो जाएगा। दोस्तों, इसे ऐसे देखा जा रहा है कि अब Chinese submarine South China Sea के China के कोस्टल रीजन से बाहर निकलते ही उसके ऊपर पूरा का पूरा जानकारी हासिल करना काफ़ी आसान बन जाएगा और जो China के छुपे हुए हरकत होता है या फिर एलिमेंट ऑफ़ सरप्राइज़ होता है, वो लगभग ना के बराबर बन जाएगा। इवन ऐसे फिशिंग हुक नेटवर्क से जहाँ पे बच पाना नामुमकिन है तो वहीं पे इसमें डिटेक्ट होने के बाद आसानी से China के इन सबमरीनों के ऊपर हवा से निगरानी रखा जाना संभव है और ये submarine जहाँ पे भी आगे बढ़ेगा, उसके ऊपर साय के जैसे इन क्वाड देशों के सर्वेलेंस सिस्टम लगा हुआ रहेगा। इवन लड़ाई के समय में तो ये पूरा पूरी गेम चेंजर जैसे ही साबित होगा, क्योंकि submarine के एलिमेंट ऑफ़ सरप्राइज़ इसके वजह से लगभग न्यूट्रलाइज हो जाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।